नमस्कार। Gharelu Upchar में आपका स्वागत है। मित्रों, मैं हर वीडियो में आप लोगों के लिए कुछ न कुछ पहले बताता हूँ, फिर वीडियो का विवरण देता हूँ। ऐसा कोई नहीं बताता होगा, क्योंकि जो मैं बताता हूँ यह प्रयोग से भी तेज है, केवल अपनाया जाए तो। तो साथियों, इस जीवन में तरह तरह के परेशानियां आती है और मनुष्य को झेलना भी पड़ता है। इस मुसीबत और परेशानी संकट से कोई दूर भाग नहीं सकता। इसीलिए कहा गया है कि समय के अनुसार कार्य करेंगे तो संकट नहीं आएगी, परेशानी नहीं आएगी। मित्रों, समय ही बलवान होता है, तो समय के अनुसार कोई भी कार्य करें। तो साथियों, आपने बहुत सा टोटका प्रयोग किए होंगे और करते भी होंगे, और हम भी टोटका देता हूँ, लेकिन कुछ ऐसे साधारण छोटा सा टोटके मिल जाते हैं जिसके करने से आदमी सफल बन जाता है। तो धनवान बनने के लिए, आगे बढ़ने के लिए, घर परिवार खुशहाल रखने के लिए सभी टोटके दिए जाते हैं और व्यक्ति करते भी हैं। तो आज हम एक छोटा सा प्रयोग दे रहा हूं, जिसके करने से बिना मांगे ही सब कुछ मिलता है। यह शक्तिशाली प्रयोग है, लेकिन है बिल्कुल छोटा। तो मित्रों, अगर आप चाहते हैं कि हमारे हाथों धन आवे और जो धन आए बरकत मिले और हम तेजी से आगे बढ़ें और जो कार्य सोचें वह बनता जाए, तो अगर सोचा हुआ कार्य बनता जाए तो इंसान को आगे बढ़ने में कोई समय नहीं लगता है, क्योंकि धन आने का मार्ग खुल जाता, सभी कार्य का मार्ग खुल जाता। ऐसा ही यह एक टोटका है।
तो मित्रों, इसके लिए आपको एक पुराना बट वृक्ष का चुनाव करना होगा। तो पहले आप घूम कर देख लें कि कहीं कहाँ पर आपका सुविधा बन सकता है और बट वृक्ष है। मित्रों, बट वृक्ष उसे कहते हैं बरगद को, बट भी कहते हैं, बरगद भी कहते हैं। तो बट वृक्ष ऐसा वृक्ष है साथियों, यह जहाँ भी वृक्ष है इसको बढ़ने से कोई रोक नहीं पाता। जितनी इसकी जड़ें फैलती है उतना ही ऊपर के डालियां फैलती है, उतना ही उसकी जटा भी नीचे के तरफ फैलती है। तो इसे कोई बढ़ने से रोकता नहीं। इसी प्रकार जो व्यक्ति बट बट वृक्ष का पूजन करता है, प्रयोग करता है, उसे आगे बढ़ने से कोई रोक नहीं पाता। तो मित्रों, एक बट वृक्ष का तलाश करें और कुछ जायफल लेना होगा। तो वह जायफल पंसारी के दुकान पर आसानी से मिल जाता है। यह एक मसाले का भी आइटम है और टोटका में भी फेमस है। तो सबसे पहले चलें हम आपको बट वृक्ष का पेड़ दिखा दूं और उसी के साथ जायफल भी आपको दिखा दूंगा। तो मित्रों देखिए, ये जायफल है। यह किराने स्टोर में भी मिल जाता है, गरम मसाले का आइटम आता है, लेकिन तंत्र टोटका में फेमस है और पंसारी के यहाँ मिल जाता है। तो मित्रों, हम पहले आपको बट वृक्ष दिखाए हैं, फिर जो है ये ये जाय जायफल जो है आपको दो जायफल प्रतिदिन प्रयोग करना है। तो यह रही जायफल, आसा, आसानी से मिलने वाला यह चीज़ है। तो साथियों, आपने बट वृक्ष देख ली, जायफल देख ली, और यह प्रयोग सोमवार के दिन से स्नान करने के बाद यह प्रयोग करना है। और यह प्रयोग ग्यारह दिन तक करना होगा। तो मित्रों, दो जायफल स्नान करने के बाद और सुबह के समय, यह नहीं कि दस बजे, ग्यारह बजे, नहीं जी, जितना सुबह हो सके उतना जल्दी आप कर लें। सूर्य उदय से एक घंटा के भीतर इस प्रयोग को आपको ग्यारह दिन तक स्नान करने के बाद करना होगा। तो मित्रों, स्नान करने के बाद दो जायफल लें और वह जायफल लेकर आप बरगद वृक्ष के नीचे जाएँ और जड़ पर दो जायफल को रख दें। अगर किसी मनोकामना से यह प्रयोग कर रहे हैं तो मनोकामना कहें। अगर नहीं मनोकामना कहते हैं तो आप तब भी आपका सभी कार्य पूर्ण होगा। लेकिन मनोकामना प्रकट करेंगे तभी आपको नज़र आएगा कि यह कितना कारगर उपाय है। तो मित्रों, ग्यारह दिन पूरा हो जाने के बाद आप इसका देखेंगे चमत्कार और कमाल। दिन दुगुनी, रात चौगुनी आप उन्नत करेंगे, आपके हाथों धन आएँगे, घर खुशहाल बनेगा। तो मित्रों, यह एक ऐसा प्रयोग है कि बिना मांगने से भी मिलेगा और मांगेंगे तो भी मिलेगा। तो मित्रों, यह एक बेजोड़ उपाय है, शक्तिशाली उपाय है। तो आप इसे करें और तेज़ी से आगे बढ़ें। लेकिन एक ध्यान रहे एक बात का कि आपको जायफल रखते समय कोई देखे न, कोई टोक टाक न करे। इसके लिए आपको सुबह जितना जल्दी हो सके कर लें। मित्रों, अगर यह उपाय कर लेते हैं तो आपकी ज़िंदगी सुहाना सफ़र बन जाएगा। तो मित्रों, हम इसी तरह से आपको वीडियो देता रहूँगा और आप घर बैठे वीडियो से लाभ को उठा सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही और हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।